अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel ServeTasty. आज हम एक बहुत ही क्विक एंड बहुत ही मज़ेदार PIZZA बनाएंगे जो कि होगा हमारा BREAKFAST PIZZA। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने क्या क्या लिया है। यहाँ पर मैं ले रही हूँ टू कप्स मैदा, वन टेबल स्पून शुगर। इसे शुगर को मैंने मैदे में डाल लिया है। इसके बाद हम डालेंगे half teaspoon salt, one teaspoon yeast, two tablespoon oil. थोड़ा सा मिक्स करेंगे और फिर हम इसे ल्यूकवार्म वाटर से नीट कर लेंगे। आपका वाटर ल्यूकवार्म होना ज़रूरी है। बहुत गर्म पानी भी मत यूज़ कीजिए और ठंडा पानी भी मत यूज़ कीजिए, ल्यूकवार्म वाटर यूज़ कीजिए। और हमें बहुत ही अच्छे तरीके से नीट करके हमें सॉफ्ट डो तैयार करना है। अगर आपका डो हार्ड होगा तो फिर आपका PIZZA बेस भी हार्ड बनेगा, तो इसलिए हमें डो को बहुत ही सॉफ्ट नीट करना है। जैसे आप देख सकते हैं कि मेरा डो बन गया है और आपको दिख रहा है कि ये बहुत ही स्टिकी है। तो हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डाल के हम इसे इसी तरीके से continuous four to five minutes के लिए नीट करते जाएंगे। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है, इसे स्किप मत कीजिए। आपको अच्छी तरीके से इसे नीट करना है फॉर फोर टू फाइव मिनट्स। इसके बाद हम डो के ऊपर और डिश के ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और इसे फर्मेंट होने के लिए एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। या फिर अगर आपके पास सर्दियाँ होंगी तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा फर्मेंट होने में, अगर गर्मी होगी तो फिर जल्दी फर्मेंट हो जाएगा, फोर्टी फाइव मिनट्स में फर्मेंट हो जाएगा। वन आवर के बाद मेरा डो अच्छी तरीके से फर्मेंट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि ये डबल इन साइज़ हो गया है। इसके बाद हम थोड़ा सा इसे पंच डाउन करेंगे, डो को थोड़ा सा हम सही कर लेंगे। इसके बाद हमारा डो रोल करने के लिए रेडी हो जाएगा। हम इस डो में से दो पार्ट्स बनाएंगे, एक पार्ट को यूज़ करते हुए हम एक PIZZA बनाएंगे। इसे अच्छे तरीके से शेप कर लेंगे और थोड़ा मैदा डस्ट करते हुए हम इसको अच्छे तरीके से रोल कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आप थिक भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर ज़्यादा थिक PIZZA नहीं बना रही हूँ। आप देख सकते हैं कि ये मे बी जितनी हमारी रोटी होती है उसे थ्री टाइम्स थिकनेस होगी इसकी। इसके बाद हम पैन में, PIZZA पैन में डाल लेंगे। PIZZA पैन को मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया था। इसके बाद थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। उसके बाद हम इसे शेप देंगे और सारे कॉर्नर्स पर हम ऑयल ब्रश कर लेंगे। ऑयल ब्रश करने के बाद हम यहाँ पर डाल रहे हैं PIZZA सॉस। ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। मैं फोर टू फाइव स्पून डाला है मैंने।
स्प्रेड करके हम इसके ऊपर चीज़ डालेंगे। थोड़ा सा चीज़ डालेंगे हम। इसके बाद हम इसके ऊपर वेजीज डालना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर मैंने कैप्सिकम एंड अनियन लिया है एंड टोमेटो के मैंने टोमेटोज़ के मैंने स्लाइसेस कर लिए हैं। आप अपने हिसाब से, अपनी मर्ज़ी से कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हैं, जैसे कॉर्न हो गए, मशरूम्स हो गए, ऑलिव्स हो गए, तो आप अपनी मर्ज़ी के वेजिटेबल्स आप डाल सकते हैं। फिर दोबारा हम चीज़ डाल रहे हैं। यहाँ पर मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है, आप मोज़रेला एंड चेडर मिलाकर भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैं टोमेटो के स्लाइसेस अरेंज कर दूँगी। फिर मैंने इस पर थ्री एग्स डाला है। थोड़ा सा पेपर स्प्रिंकल कर देंगे, थोड़ा सा सॉल्ट भी स्प्रिंकल कर देंगे। इसके बाद हम थोड़ा सा ओरिगनो डालेंगे, थोड़े से चिली फ्लेक्स डालेंगे। मिर्ची आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। और इसे हम प्रीहीटेड ओवन में 210 degrees for 12 to 13 minutes bake करेंगे और आपका बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इजी PIZZA बन के रेडी हो जाएगा। बहुत मज़ेदार बनता है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो अपने कमेंट कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।